Hello friends, welcome to be update for all channel. तो फ्रेंड्स देखते हैं न्यू NOTIFICATION आया है यूपीएससी सीडीएस की तरफ से। तो इसके बारे में हम लोग ब्रीफ इन्फॉर्मेशन जानते हैं कि कौन-कौन इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है और क्या एज लिमिट चाहिए और क्या इस फॉर्म को डालने के लिए कितना फ़ी चाहिए। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं। अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं friends, then first of all आप जाके सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं जॉब से रिगार्डिंग वीडियो अपलोड करूँगा then first of all first मैं NOTIFICATION आपके पास रीच करेगा। ओके, तो चलिए इसका बारे में जानते हैं। तो पोस्ट डेट देख सकते हैं कि चार आठ दो हज़ार इक्कीस को किया गया है। TOATAL VACANCIES यहाँ देख सकते हैं कि तीन सौ उनचालीस वैकेंसीज है, थ्री हंड्रेड थर्टी नाइन। ओके, तो देखिए एप्लीकेशन फ़ी, एप्लीकेशन फ़ी इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए कितना चाहिए? दो सौ रुपया। किसके लिए चाहिए? जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए दो सौ रुपये फ़ी चाहिए। ओके, अगर आप फीमेल कैंडिडेट्स हैं, एससी है, एसटी है, देन आपको इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए कोई भी अमाउंट पे नहीं करने होंगे। राइट फ्रेंड्स, और देखिए इंपॉर्टेंट डेट्स देखते हैं कि इस फॉर्म को आप कब तक अप्लाई कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग डेट देखिए कब से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, चार आठ दो हज़ार इक्कीस से। राइट फ्रेंड्स, और देखिए लास्ट डेट आपको कब तक दिया हुआ है, चौबीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बीस दिन का टाइम दिया गया है। ओके, तो चलिए एज लिमिट देखते हैं कि इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए कितने एज होने चाहिए। तो अगर आप इंडियन, इंडियन नेवल अकेडमी में अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं देन आपको आपका एज होना चाहिए, देखिए दो सात उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर के एक सात दो हज़ार तीन। ओके, और इसका नीचे भी नहीं होना चाहिए। राइट फ्रेंड्स, देखिए अंठानवे के नीचे नहीं चलेगा। ओके, देखिए अब हम लोग देखते हैं कि एयरफोर्स एकेडमी में अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं देन एज आपका कितना होना चाहिए, बीस से चौबीस वर्ष होना चाहिए। ओके, देखिए और कैंडिडेट्स बोर्न होना चाहिए, आपका जन्म तिथि होना चाहिए दो सात उन्नीस सौ अंठानवे टू वन सेवन दो हज़ार दो। ओके, तो अब चलिए देखते हैं। और एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा एज पर द रूल्स। अगर आप S T S C candidate से देन आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। अगर आप, आपका एज ज़्यादा हो रहा देन आपको इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। राइट, तो देखते हैं इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए QUALIFICATION कितना चाहिए। तो चलिए देखिए, तो अगर आप I M A and officer training academy अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं देन उसके लिए क्या QUALIFICATION चाहिए, degree of a recognised university और इक्विवेलेंट। ओके, अगर आपके पास डिग्री है कोई भी स्ट्रीम से देन आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, देखिए, अगर आप नवेल इंडियन नेवल एकेडमी अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं then degree in engineer from a recognised university institution okay अगर आपका पास इंजीनियरिंग डिग्री है, जैसे कि बीटेक हो गया ओके बीटेक बी आर्च और इसी तरह का टेक्निकल हो गए हैं स्टूडेंट आपके पास अगर हैं डिग्री देन आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं इंडियन नेवल एकेडमी में। अगर इंडियन एयरफोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं देन आपके लिए क्या होना चाहिए? Degree of recognised university physics math at ten plus two bachelor of the engineering. अगर आप बीएससी के स्टूडेंट हैं देन आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं एयरफोर्स एकेडमी के लिए ओके अगर आप बीटेक के हैं देन आप भी एलिजिबल हैं राइट तो आप देखते हैं कि टोटल वैकेंसीज यहाँ पर कितने हैं? टोटल वैकेंसीज तीन सौ उनचालीस हैं ओके तो अब देखते हैं कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा। इस, इसके लिए एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा? तो देखिए रिटन एग्ज़ाम होगा right written exam consist of objective types of question time duration two hour time duration आपको दो घंटा का दिया जाएगा और फोर फोर क्वेश्चन होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप्स राइट अगर आप देखिए for the candidate who are appearing for the Indian Military Academy Naval Academy Air Force Academy written test comprising of English general knowledge and elementary mathematics subjects the candidate who are appearing for officers training academic with written test comprising of comprising of English and general knowledge. देखिए, इस तरह का आपको क्वेश्चन पूछे जाएँगे इंग्लिश पे जनरल नॉलेज पे एंड एलिमेंट्री मैथमेटिक्स पे राइट और जनरल नॉलेज ओके तो यहाँ पर स्टूडेंट्स देख सकते हैं कि यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है कि किस तरह से कौन कौन सा आपका एग्ज़ाम होगा ओके कौन कौन से सब्जेक्ट से आपका एग्ज़ाम होंगे। तो देखिए, अगर आप इंडियन नेवल एकेडमी अगर ज्वाइन करना चाहते हैं देन देखिए आपको क्वेश्चन क्या क्या पूछा जाएगा। देखिए, इंग्लिश पूछा जाएगा, जनरल नॉलेज पूछा जाएगा, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स पूछा जाएगा, ओके। आपका टाइम ड्यूरेशन दिया जाएगा दो टू आवर का, ओके। एंड इसमें भी दो दो घंटा और इसमें भी दो घंटा, और टोटल मिला के कितने क्वेश्चन रहेंगे? Three hundred, okay. Each paper आपका हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे, राइट फ्रेंड्स। और देखिए, अगर आप ट्रेनिंग अकेडमी ज्वाइनिंग करना चाहते हैं देन इंग्लिश क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे, जनरल नॉलेज पूछे जाएँगे, ओके। मैथमेटिक्स का इसमें कोई सवाल नहीं पूछा गया है, ओके। तो इसमें आपको दो घंटा का टाइम दिया जाएगा, ओके, और इसमें भी दो घंटा का, तो इसमें आपको टोटल दो दो सौ का मार्क्स रहेगा, ओके। अब देखिए, अब देखते हैं, देखिए intelligence personality test interview, intelligence personality test, okay.
देखिए अब सिलेक्शन होने का प्रोसीजर क्या है, देखिए सीडीएस में सिलेक्शन होने का प्रोसीजर क्या है। देखिए आपका फर्स्ट में आपका रिटन टेस्ट लिया जाएगा, ओके, एंड सेकंड में आपका इंटरव्यू। अगर आप रिटन टेस्ट में क्वालिफाई हो जाते हैं फ्रेंड्स, देन आपका इंटरव्यू लिया जाएगा, ओके, इंटेलिजेंस टेस्ट लिया जाएगा, पर्सनालिटी टेस्ट लिया जाएगा, ओके। अगर आप ये सब में क्वालिफाई हो गए हैं देन आपका फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा एंड फोर्थ में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा एंड उसके बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं। तो हम लोग Syllabus देखते हैं। चलिए Syllabus देख, Syllabus फर्स्ट स्टूडेंट इसमें ऐड नहीं किए बिकॉज वीडियो कुछ लॉन्ग हो जाता। ओके, अगर आप Syllabus को देखना चाहते हैं देन स्टूडेंट आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप Syllabus को देख सकते हैं कि किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओके स्टूडेंट, और इंटरव्यू का मतलब देखिए, personality test, the candidate who are selected in written test are called the interview, okay, are called for interview. अगर कोई कैंडिडेट सेलेक्ट हो जाते हैं रिटन टेस्ट में देन उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। Okay, the S S B procedure, जो इंटरव्यू जो होगा स्टूडेंट वो एस एस बी प्रोसीजर होगा। ओके, स्टेज वन, ओके देखिए क्या होगा, two stage selection process stage. देखिए stage one and stage two, only those candidates who clear the stage one are permitted to appear for stage two. देखिए स्टूडेंट, अगर, अगर आप इंटरव्यू में जाते हैं देन स्टेज वहाँ पर टू होगा। ओके, स्टेज वन में अगर आप क्लियर कर पाते हैं तो स्टूडेंट आपको स्टेज टू के लिए आपको भेजा जाएगा। अगर आप स्टेज वन में अगर क्लियर नहीं कर पाते हैं देन आपको स्टेज वन से ही घर भेज दिया जाएगा। ओके, तो स्टेज, स्टेज वन में देखिए आपको किस तरह रहेगा। Stage one comprises of the officer intelligence rating O I R test are picture, picture perception, description test, description test. The candidate will shortlist based on the combination the performance in O I R test and P P and D T. Okay, stage two, stage two, stage two के लिए देखिए interview, interview, okay, group testing, officer task, psychological test, okay, psychological test भी आपका क्या जाएगा, conference. These test are conducted over four days. तो स्टूडेंट्स देखिए अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपका स्टेज टू जो चलेगा वो कितने दिन का चलेगा, चार दिन का चलेगा। ओके, तो उसके बाद देखिए आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। ओके, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद आपका मेडिकल होगा। ओके, देन मेडिकल के बाद आपका मेडिकल के बाद आपका ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा। ओके, तो फ्रेंड्स अगर आप इसी तरह का NOTIFICATION पाना चाहते हैं देन इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रे-, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ओके, तो फ्रेंड्स आज का NOTIFICATION इतना ही तक हम लोग ख़त्म करते हैं। अगर आप और भी डिटेल्स जानना चाहते हैं देन मैं आपको इसके नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके फुल्ली डिटेल्स को स्टडी कर सकते हैं। ओके।